नमस्ते हिंदी में आज हम वचन पढ़ेंगे शब्द का एक या अनेक हुनी का भाव वचन करशाता है हिंदी वाश्टा में एक के लिए एक वचन और एद से अधिक के लिए बहुँ वचन का प्रयोग किया जाता है बिकारी शब्दों के संख्या Unter growing को वचन कहते हैं तो वच्चु समझ में आया एक वश्टू के लिए एक वचन का प्रयोग होता है और एक से अधिक के लिए बहु वचन का प्रयोग होता है जहां संख्याद मत ध्यान पढ़ता है, संख्या का बोद होता है, उसे वचन कहते हैं, तो एक में एक वचन और एक से अधिक संख्या में बहु वचन होता है, तो इस प्रकार वचन के दो प्रकार होते हैं, एक वचन और बहु वचन, एक वचन की वरिवाशा देखिए, शब् कि जिस रूप से संख्या में एक पताड एक वस्तू का वो नुप है उसे एक वचन प्हेटे हैं एक वचन के उधारण देखिए केला लडगा माला अर दूसरी इसका प्रकार है बहुचन एक से अधिक संख्या में वे शब्द हैं जो वस्तू का पदार्त का व्यक्ति का बहुत कराते हैं उसे बहुचन कहते हैं जैसे केली लड़के मालाएं अर तो यह वचन के प्रकार में वचन में विशेश क्या है कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो सब्यम एक वचन में ही बोले जाते हैं जैसे माता दादा और कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो बहुचन में ही बोले जाते हैं जैसे बाल लोब प्राण आशी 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 जैसे बाल आशी जैसे में परेंस और शर की जैसे बोले आशी